अगर वास्ट नेम भी दिया गया है तो अकर आपके पास सिर्फ first name है और आपको number fetch कराने है तो we look up formula अगर आप use करते हैं तो देखी क्या दिक्कत आ सकती है यहाँ पर look up value राजवीर है तो राजवीर को select किया, comma दिया और यहाँ से table array यह पूरा select कर लेंगे, काम हो जाएगा फोर दबा के fridge कर देंगे, यह तो formula मैं कई बार बता कर देंगे column index number count कर लेंगे, यह one है, यह two है तो यहाँ पर two लिखना होगा, two लिख करके comma देकर के exact match के लिए हम क्या देते हैं हम देते हैं exact match के लिए zero, तो zero दे दिया है, बंचर के enter कर देगे तो यहाँ पर not applicable value आजाएगे, अब यह problem क्यों आई, इसके पीछे का reason में आपको बताता हूँ तो यहाँ पर first name और last name दोनों लिखा हुआ है, तो अगर first name के आधार पर ही यह value फेच करानी हो और we look up से ही फेच कराना हो, तो कैसे करेंगे, तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, पहले formula को edit कर लेता हूँ और यहाँ पर क्या करना है आपको, and shine लगा देना है, and जो लगाते है न, and percent, उसको लगा दीजेगा, जैसे ही and लगाते हैं, तो यहाँ पर क्या करना है अब आपको, यहाँ पर आपको, जो wild card symbol होता है, उसको दे देना, यह जो asterisk symbol है, उसको लगा दीजेगा, और लगा कर मैं यहाँ पे change करता हूं तो यहाँ पर देखिए यह automatic 34 हो जा रहा है देखिए 33 हो गया की नहीं ठीक है अब देखिए मैं यहाँ पे type कर देता हूं जैसे माली जी यहाँ पे मैं गया और यहाँ फाली first name type कर रहा हूं और जैसा यह enter करेंगे तो 78 automatic हो जाएगा changes अपने आप होते चले जा रहे हैं देख सकते हैं न तो इस तरीके से आप ये कर सकते हैं आई हो कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजेगा साथ ही साथ चैनल को subscribe करना न बुलेगा थैंक ये पर वचिंगे